मेरी फुलवारी चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक नए वीडियो के साथ फिर से मिल रहे हैं। आज मेरे सामने देखिए ये नींबू का पेड़ है। मैं आपको इसकी पत्तियाँ अगर दिखाऊं तो ये देखिए इसमें किस तरीके से इस पत्ती में किस तरीके से डाल में रोग लग गया है और छोटी-छोटी पत्ती निकल रही हैं, पत्तियाँ बिल्कुल सिकुड़ गई हैं। इसी तरीके से कई जगह पर आप देखिए कि ऐसी जो है पत्तियों में कोई ना कोई इसमें जो है फंगस लग गया है, इंसेक्ट लगा हुआ है, जिसके कारण से इसकी पत्तियाँ बिल्कुल बहुत दिन हो गया है, इसमें ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं हो रही है। जैसे ये पेड़ था दो महीने पहले बिल्कुल वैसे ही है, नया इसमें फुटाव भी नहीं हुआ है। उसी तरीके से देखिए मेरा ये फूल का पौधा है, इसके अगर अंदर की आप पत्तियाँ देखिए तो अंदर की पत्तियाँ सिकुड़ रही है, तो इसमें भी कोई ना कोई कीटनाशक देने की ज़रूरत है। तो हम जब गार्डनिंग करते हैं तो बहुत सारे हमारे ऐसे पौधे हो जाते हैं जिसमें कोई ना कोई इंसेक्ट का अटैक हो जाता है, तो हमें इस पर फिर कीटनाशक का छिड़काव करना पड़ता है। तो आज के टॉपिक में मैं घर में बनने वाले एक ऐसे कीटनाशक की बात करूँगी जिसको बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है और पौधों के जितने भी रोग होते हैं उन रोगों पर वो बहुत ही असरकारक है। तो आइए उसको देखते हैं। दोस्तों, मेरे सामने देखिए ये नीम की पत्तियाँ रखी हुई हैं, ये ताज़ी फ्रेश नीम की पत्तियाँ हैं। देखिए इसमें फ्लावरिंग भी हुई है, फूल भी इसमें आ रहे हैं। तो ये जो नीम के पत्ते हैं ये बहुत ही अच्छा इसका पे, पेस्टिसाइड बनता है और पौधों में चाहे जिस प्रकार का भी रोग लग जाए ये बहुत ही कारगर होता है। इसमें कुछ ऐसे कंपोनेंट मिलते हैं जो हमारे पौधों पर लगने वाले किसी भी प्रकार के फंगस, किसी भी प्रकार के कीटों पर बहुत ही असरदार होता है। चाहे कीड़े पत्तियों में छेद कर रहे हों, चाहे पत्तियों के मुड़ने की समस्या हो गई हो, इन सब पे ये बहुत ही बढ़िया काम करता है और हमको ये अपने आसपास आसानी से मिल जाता है, इसको प्राप्त करने में भी कोई दिक्कत नहीं होती है। तो आज हम इसी का इस्तेमाल करेंगे। देखिए इसको किस तरीके से हम लोग पेस्टिसाइड्स के रूप में इसको बनाएंगे। इन पत्तियों को आप इस तरीके से तोड़ लीजिए। इसमें देखिए फूल भी हैं और पत्तियां भी हैं। इन पत्तियों को तोड़ने के बाद आप देखिए इस तरीके का एक चौड़े मुंह का बर्तन ले लीजिए, कोई भी बड़ी बोतल या डिब्बा इस तरह का मिल जाए तो आप देखिए इसमें मैंने आधा पानी भर दिया है और अब मैं इन तोड़ी हुई पत्तियों को इसी के अंदर भिगोऊंगी। इसी पानी में आप इसको डाल दीजिए। इस तरीके से आप जितनी भी पत्तियां हैं ये इस पानी के अंदर इसको डिप करना है।
ये सारी पत्तियाँ आप इसको डाल दीजिए और डालने के बाद फिर देखिए इसको ढक्कन लगाकर हम इसे किसी छायादार जगह में रख देंगे। चाहे तो आप इसमें सीके भी डाल सकते हैं, जो लकड़ी है इसकी, उसको भी छोटे छोटे पीस करके डाल दीजिए और इसको एक हफ़्ते के लिए छाया में रख दीजिए। अब मैं इसको एक हफ़्ते के बाद जब तैयार हो जाओ, हो जाएगा, तब मैं इसे आपको दिखाऊँगी कि कैसा दिखता है। तो आज इसे रखे हुए एक सप्ताह पूरे हो गए हैं। मैं इस डिब्बे को आपको दिखाती हूँ जिसे छाया में रखा था। अब देखिए कुछ इस तरीका का लिक्विड इसका बन गया है और अगर इसकी पत्तियाँ आपको दिखाई दें तो पत्तियाँ भी काफ़ी कुछ जो है उन्होंने अपने कलर को बदल दिया है। तो इस अगर एक हफ़्ते के बाद फिर इसको मैंने इसको रोज़ हिलाया था और इस तरीके से अब आपको दिखाऊँ तो ये लिक्विड तैयार हुआ है। देखिए पत्तियों ने अपना कलर जो है इस पानी में अच्छी तरीके से छोड़ दिया है। अब हम इसमें दोस्तों थोड़ा सा पानी और मिलाएँगे। इसमें आप थोड़ा पानी और मिलाकर इसको थोड़ा सा डाइल्यूट कर लीजिए। उसके बाद आप किसी भी पौधे की जो मिट्टी होती है, मिट्टी में भी क्योंकि फंगस आ जाती है तो मिट्टी की फंगस को दूर करने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको मैं दिखाती हूँ इसे कैसे पौधों में इस्तेमाल करना है। देखिए, ये सदाबहार के पौधे हैं जो छोटे गमलों में लगे हैं तो छोटे गमलों में आप इसमें थोड़ा थोड़ा लिक्विड आप इस तरीके से पंद्रह बीस दिन में दे सकते हैं। जैसा आपका पौधा हो, जैसा आपका गमला हो, वैसे दीजिए। जैसे ये देखिए, गुलाब का ये बड़ा गमला है तो इसमें आप थोड़ा सा ज़्यादा इसको दे सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं होता। तो जो भी चींटी और फंगस पौधों में लगता है, इस लिक्विड को देने से, ये नीम के पानी को देने से ये फंगस उसमें समाप्त हो जाता है। और दूसरा, ये जो पानी है, इसको आप उसमें भर कर आप इस पर छिड़काव भी कर सकते हैं। इस पानी से आप छिड़काव हफ़्ते में एक बार ज़रूर कर दीजिए। तो जो भी आपकी पत्तियों में इंसेक्ट लगा होगा, वो भी आपका समाप्त हो जाएगा। तो इस तरीके से जो नीम का पानी है, नीम जो है हमारे पौधों के लिए बहुत ही अच्छा लिक्विड है, जिसको हम मिट्टी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और हम छिड़काव में पत्तियों पर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो अब मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। आपको अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। अगले वीडियो में फिर किसी टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।